नमस्कार दोस्तों, IBPS RRB Clerk के सभी शिफ्ट के एग्जाम खत्म हो चुके हैं। 10, 17 और 18 का एग्जाम जो है वो प्रॉपर क्लोज हो गया है। लगातार बच्चों का मेरे पास सवाल आ रहा है कि सर थोड़ा सा डेटा को एनालिसिस कर लीजिए और थोड़ा सा हमें कुछ चीज़ें की क्लैरिटी आप दे दीजिए। तो आज मैं आपको ये चीज़ बताने वाला हूँ कि जो कंप्लीट तीन दिन का पेपर हुआ है इसमें दो बड़े Game Changer एग्जाम के, के रिजल्ट में आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले मैं थोड़ा सा आपको ओवरव्यू कर देता हूँ। अगर मैं पूरे तीन दिन के पेपर की बात करूँ, तीन दिन मतलब दस भी, सत्रह भी और अठारह भी, तो हमने अलग-अलग शिफ्ट में अलग-अलग चीज़ें देखी। जैसे पेपर में वेरिएशन था कहीं पे, हालाँकि मोस्टली पैटर्न जो था वो हमें इजी लगा, लेकिन मैथ्स में कई जगह ऐसा था जहाँ पे बच्चे टाइम ना हो पाने की वजह से, और देखिए टाइम अगर नहीं हो पा रहा है तो उसका कारण ये है कि कुछ जगह चीज़ें लंबी आ रही हैं। जैसे डीआई में अगर लेट सपोज पाँच क्वेश्चंस हैं तो हमने देखे कि बच्चों के जो कमेंट्स है वो ये रहे हैं कि सर दो से तीन ऐसे सवाल थे जो लंबी थे, तो पेपर में हमने वेरिएशन देखा। दूसरा, अटेम्प्ट्स तो हमने अच्छे देखे, नो डाउट। अगर आप मैक्सिमम कैंडिडेट्स की बात करें तो वो ओवरऑल मिला के 70 प्लस तो गए हैं, मतलब एक एवरेज नंबर मैं बोल रहा हूं, मतलब वैसे तो नंबर हमने 78, 79, 80 बाई 80 देखा है, बट एवरेज नंबर 70 के आसपास रहे हैं, तो ये काफी अच्छी चीज है। अब देखिए, जब पेपर में वेरिएशन होता है और जब पेपर में जो है वो आप देखते हैं कि यार लेवल, भाई कई लोगों का ये सवाल है कि सर बताइए हमसे तो ये चीज़ बन नहीं पाई, हमारे लिए क्या सर कट ऑफ की संख्या जो है वो मेरे लिए कम हो जाएगी क्या, क्या मैं जो है वो क्वालिफाई नहीं कर पाऊंगा क्या। तो यहाँ पे दो Big Changer, या मैं सिंपल कहूँ दो Game Changer आपके बनने वाले हैं IBPS RRB के रिजल्ट में, जिसमें सबसे पहला आपका होगा नॉर्मलाइजेशन, जो कि होना ही होना है, क्योंकि अलग-अलग शिफ्ट में अगर हमने वेरिएशन देखा है तो नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस होगी। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज वो है एक्यूरेसी। अब देखिए एक्यूरेसी मैं यहां पे क्यों टारगेट कर रहा हूं आप ये समझिए। बच्चों के ऐसे कमेंट्स हैं कि सर हमने 75, 78, 80 जो है वो अटेम्प्ट्स तो किए हैं, अटेम्प्ट्स किए हैं, लेकिन जल्दबाजी के चक्कर में, स्पीड के चक्कर में सर हमें रियलाइज हुआ है कि दो से तीन क्वेश्चंस हमारे गलत हुए हैं, चार से पांच क्वेश्चंस हमारे गलत हुए हैं। तो चूंकि हम जानते हैं कि RRB Clerk या क्लरिकल लेवल के पेपर में हमें जो है वो स्पीड में काम करना होता है, लेकिन आपको मेक श्योर करना है कि आप एक्यूरेसी में भी ध्यान दीजिए, क्योंकि इसका कारण ये है, पास्ट ट्रेंड में जितना हमने देखा है उस पर क्या हुआ है कि बच्चों के लेट सपोज 70 या 75 ही अटेम्प्ट्स हैं, उनको इस बात का डर था कि सर मेरा एग्जाम नहीं क्लियर होगा, लेकिन एक्यूरेसी अच्छी होने की वजह से वो उस एग्जाम को पास कर गए। और सेम ट्रेंड में हमने देखा कि बच्चों के 75 टू 80 अटेम्प्ट्स हुए हैं, लेकिन एक्यूरेसी बेटर ना होने की वजह से उनका एग्जाम जो है वो क्लियर नहीं हो पाया। तो एक चीज आप मेक श्योर करिएगा कि आपकी एक्यूरेसी जो है वो बहुत अच्छी हुई होगी एग्जाम में। इस चीज को आप लोग मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी जरूर बताइएगा कि आपके टोटल अटेम्प्ट्स कितने रहे हैं, मैथ्स के आपके नंबर्स कितने हैं और रीजनिंग के आपके नंबर्स कितने हैं और एक्यूरेसी आपकी कितनी इंपॉर्टेंट बन रही है। तो ध्यान रखिएगा, नॉर्मलाइजेशन और एक्यूरेसी ये दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं। एक चीज मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा और ऐड करके बताऊंगा कि भाई अभी RRB Clerk का आपका प्रीलिम्स का एग्जाम प्रॉपर क्वालिफाई जो है वो हो गया है, मतलब डन हो गया एग्जाम। अब बारी मेंस की है। हम एक कट ऑफ का वीडियो एक्सपेक्टेड लेके आएंगे, अभी उसका मैं डेटा जो है वो बना रहा हूं और एक्सपेक्टेड वीडियो मैं आपके सामने लेके आऊंगा। लेकिन आप मेक श्योर करिए कि आप मेंस की पढ़ाई जो है वो आपको करनी है। प्रीलिम्स यहां से ओवर हो गया है, इसलिए भी करनी है क्योंकि मेंस आपको पढ़ना ही पढ़ना है। आप भले प्रीलिम्स क्वालिफाई कर लें, लेकिन अगर आप मेंस क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि मेंस के नंबर ही काउंट होते हैं, प्री के नंबर काउंट नहीं होते हैं। तो यहां से अब आप, अ, जो है वो मेंस पे फोकस करना स्टार्ट करिए, करंट अफेयर को डेली पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, सेक्शनल जो आपके मैथ्स और रीजनिंग के जो कॉन्सेप्ट हैं उनको आप प्रॉपर पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, इनके मॉक्स को आप लगाना जो है वो प्रॉपर स्टार्ट कर दीजिए, है ना। तो आप मेंस में प्रॉपर जो है वो फोकस करें, प्रॉपर टाइम दें। आप प्रीलिम्स तो डेली कर ही रहे हैं, उसके लिए आपका जो टाइम है उसको आप बिल्कुल कंस्ट्रेन करके रखिए कि हाँ भाई मुझे इतना टाइम तो देना है, लेकिन साथ में अब आपको मेंस के लिए भी अलग से टाइम निकालना जरूरी है। जब मैं सेक्शनल मॉक, रीजनिंग और मैथ्स की बात करता हूं तो मैं ये कहता हूं कि आपको टाइम बाउंडेड मैनर में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि आप मेक श्योर करिए कि अगर कोई लेंदी या लेवल की, अ, लेट सपोज पजल आ रही है या डीआई आ रही है, तो आप उसको कितने मिनट में सॉल्व कर रहे हैं ये आप टाइम बाउंडेड मैनर में सीखें। और इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको जो है मॉक टेस्ट जो है वो अवेल कर लेना चाहिए। ONE PASS जो है वो हमारा, अ, टेस्ट सीरीज है जिसमें एक साल तक सारी जो टेस्ट सीरीज है वो आपको दो सौ उनचास रुपए में प्रॉपर यहाँ पे मिल जाएंगी। तो आप इसको जो है वो ज़रूर से ज़रूर प्रॉपर अवेल कर सकते हैं। ठीक है, हम जल्दी ही एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो आपके सामने लेके आएंगे, बट एक बार आपको अपनी एक्यूरेसी एक बार चेक कर लेनी है और वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपने टोटल अटेम्प्ट्स, मैथ और रीजनिंग के मार्क्स को भी आप जरूर शेयर करिएगा। ठीक है, टिल देन कोई भी डाउट होता है वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपनी बात आप जरूर रखिएगा। टिल देन जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।